सबसे पहले यह वीडियो देखो।
बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रहता था। उसका नाम रामू था। रामू दिन रात मेहनत करता।
तो अभी आपने जो वीडियो देखा है यह ए आई जनरेटेड है। इसमें जो वॉइस क्रिएट की है images से वीडियो में कन्वर्ट किया है, यह सब ए आई जनरेटेड है। तो इस वीडियो को मैंने अपने मोबाइल से क्रिएट किया है, वह भी बिल्कुल कम टाइम में। आप भी अगर इस तरह की ए आई जनरेटेड वीडियो का शॉर्ट चैनल क्रिएट करना चाहते हैं तो यह वाली वीडियो आपके लिए है और इसको आपको पूरा देखना है। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अपनी स्टोरी क्रिएट करनी है। तो स्टोरी क्रिएट करने के लिए आप ChatGPT का यूज़ कर सकते हैं। ChatGPT ओपन करके यहाँ पर अपने कुछ इस तरह प्रॉम्प्ट डालना है कि मुझे एक स्टोरी चाहिए। तो जैसे मैंने यह प्रॉम्प्ट लिखा है, इसी तरह आपने अपने अकॉर्डिंग लिख लेना है। तो यहाँ पर यह आपको स्टोरी बनाकर दे देगा। इस स्टोरी को मोबाइल में नोट्स ऐप में सेव कर लेंगे। अभी हमें images चाहिए तो इसी को हम कह देंगे कि हमें प्रॉम्प्ट अकॉर्डिंग इमेज आइडिया दे। ऐसे इसको आपने फिर से कुछ इस तरह प्रॉम्प्ट देना है तो इसने आपको यह images सीन्स जनरेट कर दिए हैं। तो इसको भी आपने सेव कर लेना नोट्स पर। तो चलिए अब हम images क्रिएट करते हैं। अब इमेज के लिए आपको Ideogram वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पर आपने अपना अकाउंट क्रिएट करना है। देन यहाँ पर आपको नीचे प्लस का साइन दिखेगा, यहाँ पर क्लिक करके अपना इमेज प्रॉम्प्ट डाल देना जो भी स्क्रिप्ट बनाते टाइम क्रिएट किया था। यहाँ आपको रेशियो सिलेक्ट करनी है अपनी images की। अब यहाँ प्रॉम्प्ट आ जाएगा, यहाँ पर हम इसको क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर आपको इमेज मिल जाएगी। अब इसमें आपको जो पसंद आती है उसको आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह आपने सीन्स के अकॉर्डिंग बाकी की images क्रिएट कर लेनी है। अब हमने इमेज से वीडियो क्रिएट करनी है तो उसके लिए हमने Luma AI पर वेबसाइट पर आ जाना है और इसमें अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब यहाँ पर हमने ai video generate करनी है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आपको डेली क्रेडिट मिलते हैं। यहाँ से अब इसको इमेज देंगे जो हमने क्रिएट की थी और साथ में इमेज का प्रॉम्प्ट जो हमारी स्टोरी का है पैराग्राफ वह डाल देंगे तो यह हमें एक वीडियो बनाकर दे देगा। अभी यहाँ पर इसको हम प्ले करके देखते हैं तो देखने में यह अच्छा लग रहा है। हमारी स्टोरी के लिए एक सीन क्रिएट हो गया। तो इसको डाउनलोड कर लेते हैं। अब हमने ऐसे ही बाकी सीन्स वाली वीडियो क्रिएट कर लेनी है। अब हमारी वीडियो तो जनरेट हो गई। अब हमें अपनी वीडियो के लिए चाहिए वॉइस। अगर आप अपनी स्टोरी के लिए वॉइस अपनी रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो अपने मोबाइल में सिंपल रिकॉर्ड ऐप से क्रिएट कर सकते हो। आपने अपनी स्टोरी को रीड करके रिकॉर्ड कर लेना है। अगर आप अपनी वॉइस के बदले ए आई वॉइस बनाना चाहते हैं तो आपने Dupdub ए आई वेबसाइट पर आ जाना है।
यहाँ पर आपको फ्री में एआई वॉइस मिल जाएगी। हिंदी में मैं हिंदी स्टोरी बना रही हूँ तो हिंदी के लिए आपको कुछ वॉइस कैरेक्टर फ्री में मिल जाएंगे। सभी वॉइस कैरेक्टर के लिए प्रीमियम अकाउंट चाहिए, तो अभी जो भी फ्री वाले कैरेक्टर्स है उसमें से सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर हमने अपनी जो वॉइस का सीन पैराग्राफ है वह हमने यहाँ पेस्ट कर देना है। यहाँ से आप सेटिंग्स चेंज कर सकते हो। मैंने अभी तो बाय डिफ़ॉल्ट यही रहने दिया है। इसको अब हम प्रीव्यू करके देखते हैं।
बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रहता था। उसका नाम रामू था। रामू दिन रात मेहनत करता।
वॉइस सुनने में तो अच्छी लग रही है। यह हमारी एआई वॉइस बन गई है। इसको अब हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ से हमने अपनी स्टोरी की पूरी वॉइस बना लेनी है। तो अगर आपको लॉन्ग वीडियो क्रिएट करनी है उसके लिए आपको कैरेक्टर लिमिट ज़्यादा चाहिए। इसमें आपको दोबारा अकाउंट क्रिएट करना होगा और उसके लिए आप टेम्प मेल आईडी का यूज़ कर सकते हैं। अभी हमें अपनी स्टोरी पूरी कंप्लीट करनी है तो उसके लिए हमें एक Editing App चाहिए। तो मैं यहाँ पर यह इन शॉर्ट ऐप यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर पहले जो वीडियो क्रिएट किया उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। Then इसके अकॉर्डिंग जो एआई वॉइस बनाई हुई है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आपने जो वॉइस क्रिएट की थी वह वाली वॉइस इसमें ऐड कर देनी है। अब आपने अपनी वीडियो को वॉइस अकॉर्डिंग एडजस्ट करना है और अगर अब आप कुछ टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो और वीडियो की एडिटिंग करना चाहते हो तो वह भी आप यहाँ से कर सकते हैं। कुछ फिल्टर सेट करना चाहते हो तो यहाँ से हो जाएगा। अगर एनिमेशन लगाना चाहते हैं तो वह यहाँ पर एनिमेशन के ऑप्शन है, यहाँ से आप लगा सकते हो। तो अभी यह वीडियो प्ले करके देखते हैं। तो यह देखिए कुछ इस तरह से है। तो अभी इसको हम सेव कर लेंगे। तो आपकी यह वीडियो है जो कुछ ही टाइम में बनकर रेडी हो गई है।
इसको आप यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हैं और शॉर्ट्स चैनल बना सकते हैं। I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.